किसान भाई नमसकार मेरा हुए मेरा मेरा मैं मनीज देशवाल और आप देख रहे हैं किसान फार्मिंग हम साहिवाल डेरी अर्म पर आयोज जहां पर साहिवाल नसल चुदार पर इसensible काम कियाता है तो पूटी जानकारी लेगे फीड नेकर शहीच लेकर भीडिक पर काम-करम कर रहे है यह उसम्हें में 300 के असपास सब छोटे बड़े मिलाकर हमारे साहिवाल गोवश हैं और इसको हम पिछले 25 साल से गाएं के अपर काम कर रहे हैं यह गाएं हमारा लोकल अर्याना पंजाब का तो है यह सबसे अच्छा और इसके साथ-साथ यह एशिया की सबसे बड़ी अबरीड है दूद के इसके गुनों के रूप में भी इसके गाएं के अंदर तो इसके अलाव सरो कोई खास बात अपने इसी गाएं का च्छे अन क्यों करा साहिवाल का बाकी आप गीर का वी कर ले पाल सकते दे इसी को आप क्यों बड़ावा दे रहें यह गाएं जो हैं बिल्कुल किसान के होगी दूसरा यह गाएं छोटे साइज हो के भी कम चारा कम दाना खाकर किसानों के लिए काफी लाब कारी है इसका कोष्ट और प्रोड़क्शन जो दूद का हमारा किसानों का काफी बढ़ गया है क्योंकि फीड के और चारे के रेट इतने बढ़ चुके हैं किसान डेरी से बाग रहे हैं जबकि यह गाएं कम चारा खाकर किसान को जादा दूद देती है और इसका रख रखाव भी बहुत असनी से किसान रख सकते हैं और साथ में बीमारियों का भी इसमें काफी कम है उप पर खौप है अब हम आपके गाएं देख रहे हैं उसके बारे बताएंग देख रहे हैं जिटकाबरी शिए लग अलग खाके से दब्बे हैं वह कुण सी नसल है यह भी काफी दूद आरू नसल है इसको भी हम इससे साहिवाल को के साथ साथ कुछ देख रहे हैं ग्राठी भी हमारे हैं आप ने जो बताया कि कितने आपके पास नसल सुदार पर किस अच्छी गायों को नंदी बनाने के लिए भी अच्छी गायों के जिनका पंदरा बीस लिटर के बीच में मां का दूद है उनको त्यार कर रहे हैं और साथ-साथ जो अच्छे हमारे सरकारी संस्थान है जैसे एंडियराई साबर मतिया शरम गउशाला और एबीसी सालून र ताकि दूद का परतीदीन जो गाये का और अवरेज दस महिने का मारा दूद तीन जार लीटर ब्यातकाल से उपर पड़ रहा है आपने बूल अच्छे कि ब्रीडिंग पर बढ़ा देने के लिए कितने बूल रखने हैं एक पांच बूल जो त्यार हैं यंग बूल हैं उसम तो यह रख़ाब करके आम जल्दी संट से विज़ाई आप ने रहे हैं आपने का ही हम तीन साल बाद इसका जो है बरीडिंग में इसको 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 इस्तमाल करते तीन साल कारान क्यों है क्योंकि जब उस गाये सांट की बच्छिया तियार हो जाएगा तीन साल बाद तो इन अपने जो है कि इसको कई पाट बाट हुआ एक दो तीन अलग अलग पाट हुआ फारमों के अपने एक जिंगे मीन को रख सकते हैं अलग अलग क्यों कर दिया नकुछ जो हैं इल्डिंग आए हैं बीच लिटर वाली हैं उनका फोड़ा खर्चा पानी दाना का अलग ही साब र और खर्चा पानी इसाब से दिया जाए इसके अलावा जो आपका भी कितनी गाएं आपके हां दूद दे रही है तीन सो में से और कितना जो है मिल्क प्रोडक्शन आपके हो जा रहा है हमारे हैं कम से कम अब ज्यादा तर गाएं गर्ब होती हैं लेकिन फिर भी असी गाएं का अब आपके हमारे हैं दस लीटर के करीब नो लीटर के अवरेज आपके पाइदा होता है एक गाएं साथ का मतलब अवरेज लेकिसलते नो नो यह दस लीटर आप क्योंकि जो पीक में जो गाएं अच्छी साहिवाल वह पंदरा सोड़ा लीटर दूद देती है जब ड्राइ पीड की नजदी की जाती है तो गाएं के साथ-साथ उसका में ट्राइव तीन मिन्ने तो रखना ही पड़ता है उसका पीड उससे दूद की आवरेज तीन जार लीटर तो फारम पे हमारे सब गाएं का एवरेज पड़ता है दूद का इसकी कीमत वगएर यहां पर क्या मिल जुरूरी सूचना है क्योंकि गाएं का देशी गाएं का गी बहुत कीमती है इसको हमें ऐसे दी सस्ता दूद नहीं दे रहें कि जाए गी बना कर बेचना चाहिए इसके लाव सर आपका जो यह बाड़ा है इसमापने कितनी गाएं रखी है और इनके बारे में थोड़ा बत गर्वित कराया है और अब तो सरकार का सेक्सी मन भी अब आया है जब अच्छिया वाला जिसे बच्छिया ही पैदा होंगी इनको वह भी हमने दिया है अगली जो यह जनरेशन है बच्छडे कम पैदा करेंगी तो ताकि सीमन से लाब होगा यह सर किस नाम से मिल रहा है मारक अच्छे होते हैं बजाए दूसरी गायों को क्योंकि इसमें एक्सवाई जो शुक्राणू है वो उसमें से बच्छडों के निकाल देने एक वज़े से कम हो जाते हैं इसका कुंसेप्शन रेट अभी थोड़ा हमें कम मिल रहा है लेकिन दीरे-दीरे सायद अब ग्यानिक पालने के खर्चे से बच सके और बच्छियाई ज्यादा उनको जरूरत है तो बच्छियाई पैदा हो इसके लावास सर थोड़ा यह और बताएगा अपने बताया आपको मिलक रेट सतर रुपे तक पढ़ रहा है आपको डेरी फार्म को प्रोफिट रखने में प्रोफिट तक मिलक सेल होना जरूरी है सबसे बड़ी तो अगर किसान के पास अपना राचारा है और अपना सुखा चारा भी वह सीजन में इकठा कर ले तो काफी बचत वह अपने कोश्ट और प्रोड़क्शन जो मिलक पर आती है उसको कम कर सकता है दूसरा किसान थोड़ा सा हैं को कर दूसरी गाएं का बेच सकें तो यह लाबकारी मुल्या है लाबकारी मुल्या है पर सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको तो इतना मिली पाता है 35-40 तो इससे ओपर फिर क्या भी कल पर कैसे अचा रिट ले अगर हम इस तूद को अच्छी तरह से गाउं से पैकिंग कर के जो बोतल में आजकल नया कॉंसेप्ट आया है सीधे मार्किटिंग कि उपभोगता के घर के दौर जो शैरों में लोग दूद के लिए बहुत परिशान है उनको दिया जाए तो दूद में कितने ज्यादा नहीं है कि दूद का रेट अच्छा मिल सकता है इसके बाद आप भी सावरमति आशरम का जो सबसे अच्छा बूल है इसका बाप का भी हमें आरे पास रिकार्ड है तो इसके दुनों माबाप अच्छे हैं और इसकी बच्चिया भी प्रिगनेट बच्चा देने वाली हैं प्रिगनेट बच्चे आ चुके हैं तो क्या उमीद लगा रहा है क कितने मिल्क रिकोर्ड तक रहेगे इसके बच्चे अब इसके आसपास तो रहे गई रहे गई तो आपने अपने फारम पर ही तियार करें जी आपना खुद पर अच्छी गाएं का बच्चड आए तो इस इसाब से अब मारे किसानों के अंदर बाउना आई या कि अच्छे नंदी अच्छे चुने जाएं तो उस इसाब से यह जुरूरी है कि हम अच्छी गाएं के बच्चडे खुद त्यार करें क्योंकि अगर एक गाएं गर्ब इतना हो सारा साल हम उसको खलाना पड़ता है तो दस गाएं में एक नंदी को रखने से कोई जादा खर्चे का मैं क्योंकि वो इतना ही रिजल्ट दे देगा सब की सब गाएं मुश्किल नहीं होगा कि उनको यही कराने जाए तो प्रिग्नेट हो जाती है नंदी रखने से यह जरूरी है कि हमें हर साल बच्चे पैदा ज्यादा बच्चे होंगे और जिससे जादा गाएं गर्ब होती रहे हिजाब में बहुत अच्छी जमीन है चारे की अरे चारे की तो कमी नहीं है सुखा चारा मुख्यता बीस किलो अराचारा और पांच किलो बुस्सा गेंगा यह बारा मिनन को दम देते हैं साथ में जो गाएं दस लिटर दूद दे रही है उसको तीन किलो जो दाना खनी मिला यह चारे करको वह खुद चार कराते हैं उसमें बाई से स्बसक्तित देख सकते हैं जो इससा इसमें इसमें एक साल में हमें सब गाएं हमारी अपनी गर की पैदा की हुई हैं कम से कम पीस साल से इन गायों को नसल बनाने पे लगे हुए थे जब आज इनका इतना अच्छा रिकार्ड मिल रहा है और इन गाएं से हमने अब के बच्छडे बच्छडियां भी हम इनकी त्यार कर रहे हैं और यह गाएं ब क्योंकि अच्छी प्योर नसल की गाएं काफी कम मिल रही हैं किसानों को तो उसलिए मेरे सब किसान भाई यह संज रोध है कि वो पांच-दस परसेंट अगर कोई गाएं बिल्कुल प्योर भी नहीं हैं 90 परसेंट साही वाल है उसको चुन लें और उसी से अच्छे नंदी स अच्छा सीमन दे के अच्छी बच्चिया खुद त्यार करें क्योंकि लोग मुं मांगे कीमत काफी ज़्यादा मांगने लग गए हैं अच्छी गाएं की मेरे मुखेता नुमान यह है कि एक लाख रुपे गाएं का अच्छी गाएं का मारे हैं कीमत है जिससे किसान अगर ज़्यादा दो लाख रुपे की गाएं नहीं खिरिद पाएंगे तो कुछ ना कुछ उसको खुद ही अपने आथ त्यार करनी पड़ेगी और अच्छे सीमन अब काफी मिल रहे हैं अच्छे सांड भी मिल रहे हैं और अच्छे नंदी खुद त्यार करें तो खुद की किसा जरूरी किसानों को चाहिए कि क्योंकि आफ सीजन जब चीजे दुगने कीमत पर खृते हैं तो डैरी में मुनाफ़ा नहीं है हमें किसान बाजियों को कुछ मेंद करना चाहिए सीजन के अंदर क्योंकि बुस्टा हमारे हैं डाइसो तीन सो पे कॉंटल था सीजन में और अवेलबल बहुत आरियाना पंजाब में बलकि मैं तो यह कहूंगा के पराली जलाने की बजाए कि सरकार को मशीनी करना करने की बजाए गाएं को बढ़ावा देना चाहिए क्योंकि गाएं खाद भी त्यार कर रही है और पराली का प्योग करके दूद से अदितम कोई भी म मिशीन ने दे ता कि वह चारे में गाएं को गवशाड़ा एं किसान यूज कर सके पराली अभी आपने फीड है हरा चारा भूसा यह सब आप घर से अपनी जमीन से कर लेते हैं हमारे पास बीस बाइस एकड़ अपनी घर की जमीन के साथ साथ हम पट्टे पर जमीन भी लेते हैं चारे पैदा करने लिए और प्रोशियों के खितों से भी हमारे और चारा अवेलबल हो जाता है ऐसा कोई चारे की समस्चा नहीं है सीजन में बहुत हमें में मेन तो करना पड़ता है कभी वह खर्चा कम हो जाता है मतलब 300 जैस गाए हैं तो इसमें कभी साल में एक सिजन किलो और अचारा ये नहीं खात पाती थोड़ा चारा से भी इसके बुजारा हो जाता है किसी भी ताप माने में रख सकते हैं बिल्कुल ये गर्मियों में तो बलकि ज्यादा खुछ रहती है हम ठोड़ी हमारे हम मसूस करती है लेकिन ये अगर शेड़ पे भी किसान भाई ना किसान को बारी बरकम लोन के ब्याज देने में गुजर जाती है उमर तो खुद अगर हम अपने हाथ से काम करें और खुद नोकरों को भी काम कराने के आद डालें तो इतना मुश्किल नहीं है हम इसको मनेज कर पाते हैं तो किसान भाई उमेदा सर्ण जो आपको जानका रहे थी काफी अच्छे लगे होगी बाकी पशुपाल को भी ये वीडियो शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें